Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं शिवानी। आज की वीडियो है pregnancy से रिलेटेड। अगर एक कपल pregnancy के लिए ट्राई कर रहा है तो कुछ ऐसे tips मैं आपको बताऊंगी जिनको फॉलो करके आप जल्दी ही pregnancy अचीव कर सकते हो। कितनी बार ऐसा होता है कि बहुत टाइम से हस्बैंड वाइफ ट्राई कर रहे हैं लेकिन pregnancy नहीं हो पा रही। इवन कितने लोग ऐसे होते हैं कि अपना चेकअप कराते हैं, हस्बैंड वाइफ दोनों की रिपोर्ट्स एकदम नॉर्मल होती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन फिर भी pregnancy नहीं हो रही। तो ऐसे ही कुछ मैं यहाँ पे tips शेयर कर रही हूँ। मैं इस वीडियो में कोई भी दवाई की, कोई भी मेडिकल प्रोसेस की बात नहीं करूँगी। नेचुरली हस्बैंड वाइफ ट्राई करके कैसे जल्दी pregnancy अचीव करें उसके tips दूंगी। कोई ऐसा कपल है आपके कांटेक्ट में जो कि इस प्रॉब्लम को फेस कर रहा है तो इस वीडियो को ज़रूर उनके साथ शेयर कीजिए ताकि उनकी थोड़ी हेल्प हो जाए। और मेरे चैनल पे बने रहने के लिए, ऐसे और वीडियोस देखते रहने के लिए इसे सब्सक्राइब करना है बहुत ज़्यादा ज़रूरी, तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आइए शुरू करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। मेरी सबसे पहली टिप है फीमेल्स के लिए। विमेन अक्सर ये गलती करती हैं कि उनका अगर कोई मेडिकेशन चल रहा होता है पीसीओडी का, पीसीओएस का, या फिर पीरियड्स टाइम से उनके नहीं आते हैं, जिसके चलते वो मेडिकेशन ले रही हैं पीरियड्स टाइम से बुलाने के और pregnancy के लिए भी ट्राई कर रहे हैं। तो देखिए, अक्सर पीसीओडी, पीसीओएस और पीरियड्स टाइम से लाने की जो दवाइयाँ होती हैं उसमें बर्थ कंट्रोल पिल दी जाती है, यानी कि जिससे बच्चे नहीं होते हैं। तो अगर आप ऐसी कोई पिल ले रहे हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर से पहले तो आप संपर्क कीजिए, उनसे ये चीज़ डिस्कस कीजिए, क्योंकि इन दवाइयों को लेते रहते हुए आपकी pregnancy अचीव होना पॉसिबल नहीं है। तो ये दवाइयाँ आपको बंद करनी ही पड़ेंगी। और पीरियड्स टाइम पे आए आपके या पीसीओडी, पीसीओएस की प्रॉब्लम ठीक हो जाए उसके लिए अभी और मैं जो tips बताने वाली हूँ उनको आप फॉलो करेंगे तो उससे भी आपको काफ़ी फ़ायदा मिल सकता है। अब बात करते हैं दूसरी टिप की। बहुत सारे कपल pregnancy के लिए ट्राई तो कर रहे होते हैं लेकिन सही समय पर नहीं। एक फ़ीमेल का जो एक पीरियड्स की साइकिल होती है उसमें एक समय ऐसा आता है, ओव्यूलेशन का टाइम होता है, जिसमें उनके प्रेग्नेंट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, बल्कि उसी पीरियड में ही pregnancy होती है। तो अगर आपको ओव्यूलेशन की जानकारी नहीं है, अगर आप ओव्यूलेशन कब हो रहा है वो कैलकुलेशन नहीं करते हो, अपने मन से आप मतलब कभी भी ट्राई कर रहे हो और फिर भी pregnancy नहीं हो रही, फिर टेंशन ले रहे हो कि क्या प्रॉब्लम है, तो बहुत ज़रूरी है कि आप ओव्यूलेशन के डेज़ को कैलकुलेट करके तब ट्राई कीजिए ओव्यूलेशन वाले दिनों में या फिर उनसे कुछ दिनों पहले। तो ओव्यूलेशन की जानकारी आपको होनी चाहिए। ओव्यूलेशन के डेज़ कैलकुलेट कैसे करने हैं, कब होता है ओव्यूलेशन, इस पे मैंने डिटेल में वीडियो बनाई हुई है कि pregnancy के लिए कब ट्राई करना है, कितनी बार ट्राई करना है, तो वो वीडियो आप ज़रूर देखिए, उसमें आपको इसकी डिटेल में नॉलेज मिल जाएगी। मैं उसका लिंक आपको इस वीडियो के एंड में दे दूंगी उस वीडियो का, और वो मेरे चैनल की सबसे ज़्यादा पॉपुलर वीडियो भी है, तो वैसे भी अगर आप मेरे चैनल के वीडियो सेक्शन में जाके पॉपुलर वीडियो अगर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले ही आपको वो वीडियो मिल जाएगी जिसका टाइटल है pregnancy के लिए कब और कितनी बार करना चाहिए। तो वो वीडियो आप देख सकते हैं, ओव्यूलेशन की पूरी जानकारी आपको वहाँ से मिल जाएगी। तो मेरी दूसरी टिप आपको ये है कि ओव्यूलेशन के टाइम पे रिलेशन बनाइए, बल्कि उससे एक दो दिन पहले और एक दो दिन बाद कैलकुलेशन जैसे आपने कर ली कि इस दिन पे हमारा ओव्यूलेशन इसके आसपास पड़ेगा, तो उसके तीन चार दिन पहले से आप रिलेशन बनाइए, उसके तीन चार दिन बाद तक बनाइए। यही आती है मेरी नेक्स्ट टिप, वो ये कि बहुत सारे कपल वो ये चीज़ होता है कि ओव्यूलेशन वाले दिन बना लिया तो pregnancy हो ही जाएगी, ओव्यूलेशन का दिन है। नहीं, बिल्कुल ऐसा एकदम फिक्स नहीं होता जब तक कि आप मशीन से चेक ना करें कि इसी दिन ओव्यूलेशन है। या तो आप मशीन का यूज़ कर लीजिए या ओव्यूलेशन किट का यूज़ कर लीजिए कि इसी दिन है, इससे एक दिन पहले बना लेना है या इस दिन बना लेना है तो हो जाएगी pregnancy. नहीं, अगर आप एकदम से बिल्कुल श्योर नहीं है, किट लेके या मशीन से आपने चेक नहीं किया है, सिर्फ आप कैलकुलेट करके ही ओव्यूलेशन डे को गैस कर रहे हो, तो ऐसे में ज़रूरी है कि आप फ्रीक्वेंटली रिलेशन बनाइए। जैसे कि मैंने उस वीडियो में भी डिटेल में बताया है, अभी भी मैं बोल रही हूँ। फॉर एग्जाम्पल आपको पीरियड्स के बारहवें दिन ओव्यूलेशन होना है तो आप दसवें दिन से ही शुरू कर दीजिए कि टेंथ को आपने बनाया या इलेवन को, ट्वेल्व को, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, तो दो तीन दिन पहले का, दो तीन दिन बाद का दिन आप ले सकते हैं। और एवरी डे पे रोज़ आप रिलेशन बना सकते हैं। बहुत से लोग बोलेंगे नहीं हमारा मन नहीं करता, इतनी एनर्जी नहीं होती, हम नहीं कर सकते। तो इसके अलावा आप ऑल्टरनेट डेज पे भी कर सकते हैं, जैसे कि एक दिन छोड़ा फिर एक दिन करा, एक दिन छोड़ा एक दिन करा, ऐसे भी कर सकते हैं। अब इसमें भी लोगों को बहुत प्रॉब्लम थी उस वीडियो के कमेंट सेक्शन से, जैसे मुझे पता चला कि अरे ऐसे कैसे होगा, ऐसे कौन ट्राई करेगा। तो देखिए, आप pregnancy अचीव करनी है, नहीं हो पा रही है, आपको मतलब थोड़ा सा कॉन्शियस रह के कैलकुलेशन वगैरह करके ये चीज़ अगर आप कर रहे हो तो सही तरीके से करिए ना। तो मतलब थोड़ा तो आपको ट्राई करना ही पड़ेगा। आपस में एक दूसरे की इंटीमेसी का आप ख्याल रखिए, थोड़ा रोमांटिक रहिए, एज अ ड्यूटी जैसे इसको ना लीजिए, स्ट्रेस लेके ना करिए, थोड़ा सा मतलब इंजॉय करते हुए अगर इस प्रोसेस को करेंगे तो डेली भी रिलेशन लोग बनाते हैं, इवन एक दिन में मल्टीपल टाइम्स भी बनाते हैं, स्पेशली वो लोग जिनकी नई नई शादी हुई होती है या जो लोग pregnancy के लिए ट्राई कर रहे होते हैं, या बहुत सारे कपल की इंटीमेसी इतनी ज़्यादा होती है कि वो लोग डेली भी रिलेशन बनाते हैं या ऑल्टरनेट डेज पे बनाते हैं। सो इट्स कम्प्लीटली फाइन, ठीक है, तो आप कर सकते हो ऐसा। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं स्ट्रेस की, जैसे मैंने बात करी, बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में रहते हैं। एक तो pregnancy का स्ट्रेस, होगी नहीं होगी, नहीं हो रही है, इतने टाइम से ट्राई कर रहे हैं। आप स्ट्रेस अगर ले रहे हो तो वैसे ही आपका जो स्ट्रेस है आपके हार्मोनल इम्बैलेंस में आपका साथ देगा। हार्मोनल इम्बैलेंस होगा तो आपकी स्पर्म की क्वालिटी, एग की क्वालिटी, आपकी पीरियड्स की साइकिल, हर चीज़ पे असर पड़ेगा। तो स्ट्रेस आपको नहीं लेना है। इसके अलावा भी काम से रिलेटेड स्ट्रेस, family का स्ट्रेस और दुनिया भर की टेंशन। तो देखिए, आप इस दुनिया में अपने बच्चे को ला रहे हैं, अपनी लाइफ में अपने बच्चे को ला रहे हैं, तो वैसे ही आपको दुनिया भर की टेंशन थोड़ी अपनी लाइफ से कम करनी पड़ेगी, क्योंकि ऐसे माहौल में अगर एक बच्चे को आप लाएंगे तो आप खुद ही सोचिए ना कि फिर आप तो और ज़्यादा परेशान होने वाले हैं और बच्चे को भी एक हैप्पी माहौल नहीं मिलेगा। सो it's very important कि आप अपनी लाइफ से स्ट्रेस को थोड़ा कम करने की कोशिश कीजिए। देखिए, लाइफ चलती रहती है, उतार चढ़ाव लाइफ के चलते रहते हैं, प्रॉब्लम्स आती रहती हैं, लेकिन इन प्रॉब्लम्स का सामना ही अगर हम खुश होके करें, हिम्मत से करें, हर छोटी छोटी चीज़ पे घबराएं ना, परेशान ना हो, ओवर थिंक ना करें, तो ऐसे ही तो लाइफ में जीने का मज़ा है ना। तो अपनी लाइफ से थोड़ा सा स्ट्रेस कम कीजिए, खुश रहने की कोशिश कीजिए और अपनी खुशियाँ ढूंढिए। आपस में हस्बैंड वाइफ दोनों एक दूसरे के साथ खुश रहिए, हैप्पी टाइम स्पेंड करेंगे तो रिलेशन बनाने का भी मन करेगा और आपके हार्मोन्स भी चेक रहेंगे और इस दुनिया में जो एक बेबी आने वाला है उसको भी आप एक हैप्पी होम दे पाएंगे। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि स्ट्रेस थोड़ा सा कम किया जाए। अब कुछ लोगों का क्वेश्चन होता है कि पोजीशन कौन सी ट्राई करनी है, क्या आ, करने के बाद, रिलेशन के बाद लेटे रहना है फीमेल को, तो इस पे थोड़ी सी बात कर लेते हैं। देखिए, पोजीशन आप कोई भी ट्राई कर सकते हो और जो स्पर्म है उनकी स्पीड बड़ी ही तेज़ होती है, वो अपने आप अपना रास्ता बना लेंगे, वो पहुंच ही जाते हैं और उनको पहुंचने में दो तीन मैक्सिमम पाँच मिनट लगते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। तो जो भी आपको ये सलाह देता है कि आपको घंटे भर तक लेटे रहना है, आधे घंटे लेटे रहना है, और फीमेल ऐसा करती भी हैं, तो ऐसा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहते भी हो ये चीज़ करना कि थोड़ा मैं लेटी रहती हूँ तो स्पर्म को ईजीली अंदर जाने का रास्ता मिल जाएगा, तो उसके लिए भी आपको पाँच से दस मिनट लेटे रहना है बस, उससे ज़्यादा आपको लेटने की कोई ज़रूरत नहीं है। और पोजीशन का ऐसा कुछ स्पेसिफिक नहीं होता, पर फिर भी आप चाहें तो ऐसी पोजीशन ट्राई कर सकते हैं जिसमें कि फ़ीमेल जो है वो लाई डाउन रहे। अब बहुत से लोगों की कन्फ्यूज़न ये भी होती है कि रिलेशन बनाने के बाद जो मेल का डिस्चार्ज है वो बाहर आ गया, तो देखिए it's normal, उसमें सिर्फ स्पर्म नहीं होते, मेल के डिस्चार्ज में और भी चीज़ें होती हैं, ठीक है। और स्पर्म भी एक बूंद में भी बहुत सारे मिलियंस में, थाउजेंड्स में स्पर्म होते हैं, तो उस चीज़ की टेंशन नहीं कीजिए कि अगर डिस्चार्ज बाहर आ गया है तो ऐसे कैसे pregnancy होगी, स्पर्म तो सारा बाहर आ गया। स्पर्म बाहर नहीं आया है, सिर्फ डिस्चार्ज बाहर आया है। स्पर्म की स्पीड बहुत तेज़ होती है और वो बहुत सारे होते हैं, आप उनको अपनी आंखों से देख भी नहीं पाएंगे, वो अपने आप चले जाते हैं, तो उसकी टेंशन आपको नहीं लेनी। अगर बाद में डिस्चार्ज बाहर आ रहा है तो it's totally fine. अब नेक्स्ट बात करते हैं, आज की जनरेशन में, आज की डेट में बहुत सारे कपल को ये प्रॉब्लम है कि लाइफ स्टाइल अच्छा नहीं है।
बैड फूड चॉइसेस, बहुत लाइफ स्टाइल तितर बितर है, कुछ भी हेल्दी नहीं है लाइफ में, तो हेल्दी लाइफ स्टाइल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब मैं जो आगे tips बताऊंगी वो उसी से ही रिलेटेड है। देखिए, सबसे पहला तो हेल्दी फूड आपको लेना है। हेल्दी फूड में अब लोगों को ऐसा लगता है कि डाइट करनी पड़ेगी कुछ स्पेशल, नहीं, जो हम ज़माने से करते आ रहे हैं, फ्रूट्स खाना, सब्जियां खाना, सैलेड खाना, दूध पीना, जूस पीना, यही नॉर्मल सी डाइट, घर का बना हुआ फ्रेश खाना खाना, बाहर का जंक फूड अवॉइड करना। ये मेरी नेक्स्ट टिप है कि जंक फूड, बाहर का खाना, तला भुना खाना, ये आपके मतलब पूरे खाने वाले सिस्टम को ही नहीं, आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम को भी इफ़ेक्ट करता है। आपकी स्पर्म की क्वालिटी, आपके एग्स की क्वालिटी, इसको भी काफ़ी इफ़ेक्ट करता है। पीसीओडी, पीसीओएस की प्रॉब्लम आज की डेट में इतनी क्यों हो रही हैं? बैड लाइफ स्टाइल की वजह से ही। अगर आपने अपना लाइफ स्टाइल सुधार लिया ना, तो ये प्रॉब्लम अपने आप ही ठीक हो जाएंगी। तो कोशिश कीजिए कि अपना खान पान सुधारिए और जंक फूड को ना कह दीजिए। मेरी नेक्स्ट टिप है, ये भी हस्बैंड वाइफ दोनों के लिए है कि हमारा फिज़िकल वर्कआउट इतना नहीं होता है, एक्सरसाइज बिल्कुल हम करते नहीं हैं क्योंकि टाइम नहीं होता है, हमारा ये एक्सक्यूज़ होता है। बहुत टाइम तक मैं भी ऐसा सोचती थी, लेकिन ऐसा नहीं है गाइज। मैंने भी ये चीज़ रियलाइज़ करी कि हम दुनिया भर के ऐसे काम करते हैं जिसमें हम अपना टाइम वेस्ट कर रहे होते हैं। इवन फ़ोन चलाना या कुछ ऐसे काम, मतलब जिसमें हम टाइम को अपना किल कर रहे हैं, हम कुछ भी प्रोडक्टिव नहीं कर रहे हैं। तो क्यों ना ऐसे टाइम्स को हम यूज़ करें कुछ ऐसा करने में कि जो हमारे लिए अच्छा है, हमारी बॉडी के लिए अच्छा है और इस चीज़ में भी हेल्प करेगा हमारी, अगर हम बेबी के लिए प्लान कर रहे हैं। तो मेल और फीमेल दोनों को ही थोड़ा सा ऐसा टाइम निकालना चाहिए जिसमें उनकी बॉडी की थोड़ी मूवमेंट हो। जो भी आपको पसंद है, आप वॉक पे जा सकते हो दोनों साथ में, अगर जिम है नियर बाय कोई तो उसमें भी आप जाके थोड़ी बहुत एक्सरसाइज कर सकते हो। यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बोल दूँ, फीमेल बहुत ज़्यादा हैवी वर्कआउट ना करें, लाइट कार्डियो, योगा, ये ऐसी चीज़ है ना कि आपके ब्लड सर्कुलेशन को ये बढ़ाती हैं और ब्लड सर्कुलेशन आपका इम्प्रूव होगा तो इससे अगेन आपके स्पर्म की क्वालिटी और फीमेल में एग की क्वालिटी अच्छी होगी। तो इन एक्सरसाइज को आप थोड़ा सा अपनी लाइफ में शामिल कीजिए, यहाँ भी आपकी हेल्प करेंगे आपकी रिप्रोडक्टिव हेल्थ के लिए और वैसे ही आपकी बॉडी की ओवरऑल हेल्थ के लिए भी थोड़ी बहुत एक्सरसाइज करना, अपनी बॉडी को चलाना, थोड़ा फिजिकल वर्कआउट करना ज़रूरी है। मेरी नेक्स्ट टिप आप लोगों के लिए ये है कि जब भी, भी आप ये प्लान करो कि हमें बेबी के लिए ट्राई करना है, तो सबसे पहले आपको अपना एक फुल बॉडी चेकअप ज़रूर कराना चाहिए, स्पेशली फीमेल को, क्योंकि आप एक बेबी को कैरी करने वाले हो और जैसी आपकी बॉडी की हेल्थ रहेगी वैसी ही बच्चे की हेल्थ भी होने वाली है। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपना एक ओवरऑल बॉडी चेकअप करा लें। अगर आपके शरीर में किसी चीज़ की कमी है, किसी विटामिन की कमी है या आयरन की कमी है या और भी कोई और उसमें कुछ निकल के आता है, डायबिटीज़ है फॉर एग्जांपल या थायराइड है, इन सब चीज़ों को पहले ही आप थोड़ा सा निवारण कर लीजिए बेबी को प्लान करने से पहले, और इन तरफ थोड़ा ध्यान दे लेंगे तो आगे भी आपकी pregnancy जो है उसमें प्रॉब्लम कम आएंगी। मतलब अगर ये प्रॉब्लम होती है तो pregnancy थोड़ी सी रिस्की हो जाती है, pregnancy में काफ़ी आपको ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है। वहीं पहले से आप ये चीज़ें चेक करके चलेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहता है pregnancy प्लान करने में। और कितनी बार इन चीज़ों की वजह से, फॉर एग्जांपल जैसे थायराइड में बोलते हैं कि बहुत सारी फीमेल जो थायराइड की पेशेंट हैं उनको pregnancy अचीव करने में प्रॉब्लम होती है, तो अगर ऐसा कुछ रीज़न है तो वो भी इन चेकअप्स के थ्रू पकड़ में आ जाएगा। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जब भी आप बेबी प्लान करने लगें तो एक अपना रूटीन चेकअप ज़रूर करा लें। मैं तो बोलूँगी मेल फीमेल दोनों को ही करा लेना चाहिए, लेकिन फीमेल को तो कराना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि आप आगे चल के बेबी को कैरी करने वाले हो। नेक्स्ट टिप पे आते हैं, ये भी हस्बैंड वाइफ दोनों के लिए है, smoking and alcohol. Smoking and alcohol आपके स्पर्म की क्वालिटी को ख़राब करते हैं एंड फीमेल में एग की क्वालिटी को ख़राब करते हैं। और अगर आप बेबी के लिए ट्राई कर रहे हो तो इन्हें आपको छोड़ना ही पड़ेगा। इवन pregnancy में भी आपको अल्कोहल और स्मोकिंग के लिए मना किया जाएगा। इवन हस्बैंड को भी, जैसे कि बहुत सारे हस्बैंड होते हैं जिनको स्मोकिंग की लत होती है, तो ऐसे में आप भी जब वाइफ आपकी प्रेग्नेंट है तो उनके सामने कभी भी स्मोकिंग नहीं करना, क्योंकि वो नहीं कर रही है लेकिन आपका छोड़ा हुआ धुआं उनके अंदर जा रहा है, वो इनहेल कर रही हैं, तो वो पैसिव स्मोकिंग भी उनको नहीं करानी है आपको। तो वैसे तो आप कोशिश करिए कि इसको छोड़ ही दें अगर आपको ऐसी आदत है तो इस टाइम पीरियड में, और नहीं बिल्कुल छोड़ सकते, एडिक्ट हैं तो थोड़ा थोड़ा कम करने की कोशिश कर सकते हैं। और फीमेल को तो छोड़नी ही पड़ेगी क्योंकि pregnancy में अगेन बहुत ज़्यादा रिस्क हो सकता है अगर आप अल्कोहल एंड स्मोकिंग करते हैं तो, तो फीमेल को तो बिल्कुल छोड़नी ही छोड़नी चाहिए। अगर हस्बैंड फिर भी इतने ज़्यादा एडिक्ट हैं स्पेशली स्मोकिंग के, देखिए ड्रिंकिंग आप इजीली छोड़ सकते हो, आप कम कर सकते हो, लेकिन स्मोकिंग की क्या है ना कि लोगों को एक एक दिन में आठ दस और न जाने मतलब कितनी स्मोक करने की आदत होती है, तो थोड़ा थोड़ा कम करने की कोशिश कीजिए। और वाइफ के सामने तो आपको बिल्कुल नहीं करनी है, पैसिव स्मोकिंग उसको नहीं करानी है pregnancy के टाइम पे, आगे बच्चा हो जाएगा तब भी। तो कोशिश यही कीजिए कि जितना ज़्यादा हो सके कम कर दें इसे, या फिर छोड़ना अगर पॉसिबल है तो छोड़ ही दीजिए। आजकल तो निकोटिन गम वगैरह भी आती हैं जो आपके एडिक्शन में आपकी हेल्प कर सकते हैं उसको छुड़ाने में। तो यही थे कुछ tips जो कि आपके काम आएंगे अगर आप बेबी प्लान करना चाहते हैं तो। एक चीज़ और मैं बोलना चाहूँगी, इन tips को फॉलो करके आप बेबी के लिए ट्राई कीजिए। आप छः सात आठ महीने तक ट्राई कर सकते हैं, मैक्सिमम एक साल तक। अगर एक साल तक भी आपकी pregnancy अचीव नहीं हो रही है, ऐसे में आपको डॉक्टर के पास जाना है, उनसे डिस्कस करना है कि ऐसा क्यों हो रहा है, फिर वो आपके चेकअप कराएंगे। इसमें मेल फीमेल दोनों का चेकअप होता है। मेल का चेक होता है कि उनकी स्पर्म क्वालिटी कैसी है, हो सकता है उनका स्पर्म काउंट कम हो या स्पर्म की जो स्पीड है, मोटिलिटी है वो कम हो, वो उसका चेकअप होता है। और वहीं फीमेल में उनके यूट्रस का, उनकी जैसे पीरियड साइकिल है, उनकी एग्स की क्वालिटी है, उन सब चीज़ों का डॉक्टर जो है वो जांच करती हैं और उसके बेस पे आपको बताती हैं अगर आपको कोई मेडिकल प्रॉब्लम है तो, और उसका साथ में सोल्यूशन भी। इसमें मेरे काफ़ी सारे वीडियो हैं कि क्या सोल्यूशन होते हैं, आईवीएफ का जैसे ट्रीटमेंट होता है ऐसी सिचुएशंस में, आईवीएफ के बारे में, आईयूआई के बारे में, सरोगेसी के बारे में सारी वीडियोज़ मेरे चैनल पर आपको मिल जाएंगी। जस्ट आपको सर्च करना है Tanushi and family मेरे चैनल का नाम, उसके बाद जो भी आपका टॉपिक है, अगर आपको फॉर एग्जांपल सरोगेसी की वीडियो देखनी है तो सर्च कीजिए Tanushi and family सरोगेसी, वो वीडियो आ जाएगी आपके सामने, आप देख पाओगे। सेम वे में अगर फॉर एग्जांपल आपको आईयूआई की वीडियो देखनी है या आईवीएफ की देखनी है तो सर्च कर दीजिए Tanushi and family IVF, तो वो वीडियो आ जाएगी। तो इस तरीके से आप मेरी कोई भी वीडियो देख सकते हो। इन सब चीज़ों पर मैंने वीडियो बनाई हुई है। मेरी पूरी playlist hashtag BeBold में बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स हैं जो आपकी हेल्प कर सकते हैं, वो पूरी प्लेलिस्ट भी आप चेक कर सकते हो। तो आज की वीडियो के लिए था इतना ही। और कोई टॉपिक हो जो आप मुझे सजेस्ट करना चाहते हो तो ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। ये वीडियो कैसी लगी वो भी ज़रूर बताइएगा और बने रहिए मेरे चैनल पे ऐसे ही सब्सक्राइब करके। इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा उन लोगों के साथ में जो pregnancy के लिए ट्राई कर रहे हैं। आज के लिए इतना ही, चलती हूँ, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।